हलो फ्रेंज असलाम अलेकूम नमस्ते आज में आप लोग के लिए सोया यखनी पुलाव की रेस्पी लेके आई हूँ जो की सुपर इजी बनाने वाली हूँ मतलब आप यह मत सोचना की यार यखनी पुलाव मतलब बहुत ताम जाम होगा कुछ ताम जाम नहीं है इसे मैं आपको आज कुकर में बना के दिखाऊंगे और कितना इजी और कितना जल्दी बन जाता है और टेस्ट तो माशाला इसका जो लोग वेजटेरियन हैं उनके लिए तो बहुत अच्छा और तची रेसिपी है तो फिर चलिए देख ले ते हमें इसके लिए क्या क्या चाहिए और इसे हम कैसे बनाई इसके लिए मैंने बुज्यानी चावल ले रखा है और मैंने सोया को मतलो आधे हिंटे पहले गरम पानी से भीगो दिया था तो यह अच्छी तरह से भीग चुका है देखिए पूरी तरह देडी है उसके बाद मैंने खड़े मसाले में डालचीनी इलाइची दोगो लॉंग का ब्लाको पास काड़ा है अलो को मेंने इस तरह से बड़े बड़े पैससे में काट लिया है बड़े बड़े पास है तो आप इससे डाले अधर वाइस आप इसके जगे पर कोडिया या वारभा दननी आभ्रेटी बशाओ english है में मैंने हल्दी नमक और लालमी स्रे रखा है ये बियानी मसाला मैंने ले रखा है ये घर का बना हुआ है इसका भी रेस्पी में किसी दिन आप पे साथ शेयर करूंगी तो फिर चलिए ये सारी चीज़े हमारी रेडी है आप यहां पे जीरा पॉडर और धन्या जीरा पॉड ले लिया है चार चमन और इसमें बतर आज कर दो हमारी जब गरम हो जाए तो हमारी पास अच्छे सारे खड़े मसाले उसको हमें डाल लेना है और हलकी आँश में उसको भून लेना है ताकि उसका जो फ्लेवर है वह अच्छे तरह से ओईल में मिक्स हो जाए और अब जब अच्छे डाले तो आप कोशिश करें उससे हलका सा कूट के डाले ताकि फ्लेवर है वह अच्छे तरह से निकल पाई अब उन प्याज में ढाले जाए जब तेर में घ्रेवना गरम फीर यह सारे खूई जाएंगी तो प्याज को हमारी प्राउन होने तक प्याज को अच्छ तर इसमें भूर है तर इसे को अच्छी आच पर पेड़ लेगे प्रावन हों झाय तक अच्छी मजाय नहीं छोड़ लेता है तब तक असे बूर नहीं को आख याठर के शाष़ फार है अब यहाँ पर जीरा पौडर जो है गोड़ें चीइश्पून बहुतें नज्डारभश सकते हैं विल्टोढ़ें सब चाहिकवेता अब हम तरहें डेलें जाएं दागे अब में तोचने घ्जक्वन परके निगालें पखने जब तक टांच शॉद्ध। जब खोया अच्छे तरह से भून जाए उसके बाद हमें आलू डालना है और जो हमने भिगो रखे थे चावल उसको डालना है और बिर्यानी मसाला डाल की जिए एक कटोरा अगर आप उसमें डाल रहे हो ना मतलब चावल तो आपको उसमें दो कटोरा पानी देना है क्योंकि उसमें हमने आलू और बगर डाला इस चकर में तो एक कटोरा चावल में दो कटोरा पानी आपको डाल अभी आपको कुकर के हाई फ्लेम में दो सीटी लगानी है और जब वो सीटी लग जाए और पूरी ग्यास निकल जाए तो हम अभी कुकर खोल के देख रहे हैं मस लग र नहीं है तो वहाँ पर आप पूरीने का पत्ता यूज करें अगर आपको ये मेरी रेसी भी अच्छी लगी तो प्लीज मेरे चैनल को लाइक करें सब्सक्राइब करें और अपने फ्रेंड्स के साथ शेर करें ओके थैंक यू